नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि इंडियन एयरफोर्स के लिए सी दो सौ पचानवे एयरक्राफ्ट की डील की गई थी और इनमें से अधिकतर एयरक्राफ्ट India के अंदर ही बनेंगे। तो ऐसे में दोस्तों अब बताया जा रहा है कि इन एयरक्राफ्ट के अंदर इंडिजनाइजेशन कंटेंट 95% तक हो सकता है। आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हमारे डिफेंस सेक्रेटरी अजय कुमार जी ने फाइनेंशियल एक्सप्रेस को एक इंटरव्यू देते हुए कहा कि India जो एयरबस के साथ में छप्पन सी दो सौ पचानवे टैक्टिकल एयरक्राफ्ट के लिए डील कर चुका है, उनमें से 40 एयरक्राफ्ट को India में ही बनाया जाएगा और इन्हें बनाने का काम टाटा करेगी, जो कि अपनी मल्टी कंपनीज का कंसोर्टियम है, वहां पर इसे बनाएगी। और इसकी मैन्युफैक्चरिंग में 125 एमएसएमई इन्वॉल्व होंगी, जो लगभग 13,200 ऐसे पार्ट होंगे जिन्हें बनाने का काम करेगी और सप्लाई करेगी, जिनमें छियालीस सौ सब असेंबली भी शामिल होंगी। और साथ ही इसके सात बड़े कंपोनेंट, जो कि दोस्तों आउटर विंग है, सेंटर विंग है, बॉक्स है, नोज है, फ्यूसिलेज है, सेंट्रल फ्यूसिलेज है और इसके अलावा इसके डोर्स हैं, वे भी यहीं बनाए जाएंगे। और अजय कुमार जी का कहना है कि मेड इन India C दो सौ पचानवे एयरक्राफ्ट के लिए लगभग 95% तक का लेवल जो इंडिजनाइजेशन का है वो अचीव किया जाएगा। और इसका सबसे बड़ा फायदा हमारी एमएसएमई को होगा, क्योंकि वे ग्लोबल सप्लाई चेन के लिए भी अब इसके कंपोनेंट सप्लाई कर सकेंगी। तो ऐसे में दोस्तों अब इस एयरक्राफ्ट की एरो स्ट्रक्चर से लेके इसकी सब असेंबली तक सारी मेड इन India होंगी और छप्पन के छप्पन एयरक्राफ्ट के अंदर इंडिजिनस इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सूट को इंस्टॉल किया जाएगा। और ये हमारी टैक्टिकल एयरलिफ्ट कैपेबिलिटी के लिए सबसे बड़ा बूस्ट होगा और स्पेशली इंडियन एयरफोर्स के लिए ये बहुत बड़ा बूस्ट होगा। तो ऐसे में दोस्तों अब मेक इन India के हिसाब से चीज़ें India के अंदर बन रही हैं और उनमें अगर हमारी लोकल कंपनीज ही उसके पार्ट सप्लाई करती हैं तो ये हमारे आत्मनिर्भर भारत के लिए बहुत बड़ी बात है। धन्यवाद, जय हिंद।